आज मैं आपके साथ मटर पनीर की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। यहाँ पर मैं बहुत ही आसान तरीके से बनाऊँगी और बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने 200 ग्राम पनीर लिया है, जिसे मैंने लाइट फ्राई कर लिया है। हरे मटर डेढ़ कप है, जिसे धोकर बॉईल कर लिया है। दो मीडियम साइज़ के प्याज, जिसे बारीक चॉप कर लिया है। तीन मीडियम साइज़ के टमाटर, इसे भी बारीक चॉप कर लिया है। अदरक लहसुन का पेस्ट टू टीस्पून, धनिया की पत्ती गार्निश के लिए, धनिया पाउडर वन टीस्पून, ज़ीरा पाउडर हाफ़ टी स्पून काली मिर्च पाउडर हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर हाफ़ टी स्पून गरम मसाला हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर वन टीस्पून, कश्मीरी लाल मिर्च वन टीस्पून, नमक वन टीस्पून। यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च ऑप्शनल है। यहाँ पर मैंने फोर टेबल स्पून मस्टर्ड ऑयल का यूज़ किया है। ऑयल गर्म हो जाने पर इसमें चॉप किए हुए प्याज को ऐड करेंगे और इसे लाइट ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। इस तरह से इसे चलाते रहेंगे और इसे अच्छे तरीके से ब्राउन करेंगे। प्याज फ्राई हो जाने पर इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करेंगे। इसके बाद सारे मसालों को भी ऐड कर देंगे। सारे मसालों को अच्छे तरीके से भूनेंगे। मसाले में थोड़ा सा पानी भी ऐड करेंगे ताकि मसाले जले ना। मसाले अच्छे से भुन जाने के बाद इसमें चॉप किए हुए टमाटर को ऐड करेंगे और फिर से सभी को अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए मसाले अच्छी तरीके से भुन चुके हैं तो अब इसमें बॉयल मटर को ऐड करेंगे। यहाँ पर मेरे मटर बॉयल्ड है तो इसे कुक नहीं करना है। इसके बाद ग्रेवी बनाने के लिए तीन कप पानी ऐड करेंगे। पानी ऐड करने के बाद इसे अच्छी तरह से चला लेंगे। इसके बाद 10 मिनट तक लो फ्लेम पर ढककर कुक करेंगे। 10 मिनट हो चुके हैं तो अब इसमें फ्राई किए हुए पनीर को भी ऐड कर देंगे। पनीर डालने के बाद फिर से इसे लो फ्लेम पर आठ से दस मिनट तक कुक करेंगे।
ये देखिए, मटर पनीर बनकर तैयार है और बहुत ही अच्छी खुशबू भी आ रही है। तो चलिए अब हम इसमें थोड़ी सी धनिया की पत्ती को भी ऐड कर लेते हैं और इसके बाद इसे सर्व कर लेते हैं। बहुत ही मज़ेदार मटर पनीर बनी है और काफ़ी यमी भी लग रही है। आप भी इस आसान सी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।